हेलो दोस्तों, कैसे हो? सब मस्त हूँ, मजे में। दोस्तों लास्ट वीडियो मैंने Shouryapuram के ऊपर की थी, जिसमें मैंने Shouryapuram के बारे में आपको बताया कि Shouryapuram के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए कि नहीं, Shouryapuram आपके लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा कि नहीं रहेगा। साथ में दोस्तों Jaipuria Sunrise Greens का एक ऑप्शन था जो मैंने आपको बताया था कि अगर आप प्लॉट्स लेना चाहते हैं तो Shouryapuram के साथ साथ Jaipuria सनराइज ग्रीन भी एक ऑप्शन आता है। अगर लोकेशन की बात करें तो ये दोनों सोसाइटी आपके NH24 पे पड़ती है। कुछ भाई ऐसे हैं जिन्होंने मैसेज भी किया, जिन्होंने कमेंट में पूछा कि जो आपका Jaipuria Sunrise Greens है उसके बारे में बताइए और अभी वहाँ की क्या स्थिति है, किस तरह की डेवलपमेंट है, आप हमें वो दिखाइए। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम Jaipuria Sunrise Greens के बारे में ही बात करेंगे। ये ए से लेके एच ब्लॉक तक फैला हुआ है, तो सभी ब्लॉक्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा और सभी ब्लॉक्स आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो आप बिल्कुल आखिर तक वीडियो देखेगा, जो भी आपको जानकारी चाहिए या जो भी आपकी क्वेरी है, कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के अंदर सारी की सारी सोल्व कर दी जाए। जो भी आपके सवाल है उन सभी के जवाब इस वीडियो के अंदर आपको मिल जाएंगे, तो आप बिल्कुल आखिर तक वीडियो देखिएगा। जो भाई चैनल पर नए आए हैं उनके लिए बताना चाहूंगा, मैं हूं आपका दोस्त अर्जुन खटाना, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Investors Guido. भाइयों NH24 के ऊपर आपका Jaipuria Sunrise Greens टाउनशिप पड़ता है। ये NH24 से अभी मैं अंदर की तरफ जा रहा हूँ। लाल कुआं जैसे आप क्रॉस करते हैं, जैसे आप दिल्ली की साइड से आते हैं, सबसे पहले आपका A B C D E F block पड़ते हैं। ये रास्ता है दोस्तों जो A B C D block की तरफ जाता है। मैंने NH24 highway से ये मान के चलिए लगभग एक किलोमीटर आगे आपके ये ब्लॉक पड़ते हैं। ये दोस्तों रोड काफी टूटा हुआ था, ये आप सामने देख ही सकते हैं। इसका काम होना था बनने का, जो शुरू हो चुका है। अब देखते हैं कब तक बन के कंप्लीट हो जाता है। पर काफी दिन से ये रोड काफी टूटी फूटी हुई थी, जिसका लग रहा था कि आज बनेगी कल बनेगी, पर फाइनली अभी मैं यहाँ पे आया तो आप लोग देख सकते हैं कि इसके ऊपर काम चल रहा है। दोस्तों साथ में इस रोड पे जैसे ही आप आगे बढ़ोगे तो जिंदल पब्लिक स्कूल आपको दिखाई देगा, तो स्कूल यहीं पे है। बाकी लोकल मार्केट कुछ थोड़ी छोटी मोटी शॉप्स बनी हुई है जो लोकल लोग आसपास के बना लेते हैं, क्योंकि दोस्तों इस रोड के एक साइड पे आपका जयपुरिया और Shouryapuram है और दूसरी तरफ जिस तरह मैं आपको ये मकान दिखा रहा हूँ, इस तरफ आपका अनअप्रूव्ड एरिया है। यानी रोड की तरफ एक तरफ आपका जयपुरिया और Shouryapuram है जो GDA अप्रूव्ड है, दूसरी तरफ अनअप्रूव्ड एरिया है। तो बीच में काफी सारी ऐसी लोकल शॉप्स है जो आपको मिल जाएंगी। दोस्तों ये एरिया जो आप देख रहे हैं इधर आपका Shouryapuram पड़ता है, जिसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाई है। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी तो आप जाके वीडियो देख सकते हैं। ये सामने जो आप प्लॉट देख रहे हैं, मकान देख रहे हैं, Shouryapuram के अंदर आते हैं। दोस्तों Shouryapuram भी GDA अप्रूव्ड टाउनशिप है। इसका क्या रिव्यू है, इसके बारे में मेरी क्या सोच है, वो मैंने सारी की सारी उस वीडियो में बताई हुई है। अब दोस्तों ये मेन एंट्री है, यहाँ से हम Jaipuria Sunrise Greens के ए ब्लॉक से लेके एफ ब्लॉक के अंदर एंटर करते हैं। तो इससे पहले भी एक एंट्री पड़ती है जिसके थ्रू आप Shouryapuram में भी जा सकते हैं और जयपुरिया में भी जा सकते हैं। ये आपकी 30 मीटर की वाइड रोड है, इस पे हम अंदर एंटर करते हैं तो इस पे एक साइड पे आपके ए बी सी ब्लॉक आते हैं और दूसरी साइड पे डी ई और एफ ब्लॉक आ जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो भी आपके प्लॉट्स है वो सारे के सारे जीडीए अप्रूव्ड है। 180 गज का यहाँ पे स्टार्टिंग साइज है, यानी सबसे छोटा अगर आपको प्लॉट चाहिए तो 180 गज का मिलेगा, उससे छोटा कोई प्लॉट आपको नहीं मिलेगा। उसके बाद फिर 225 गज के साइज है और 270 गज के साइज है। दोस्तों ये बीच में एक चौक है, इसको आप कुछ भी बोल सकते हैं, एक तरह का यहाँ पे घंटा सा बना हुआ है, घंटा चौक आप कह सकते हो। तो दोस्तों इस चौक के इस वाले साइड पे आप लोगों को जहां मैं अभी जूम करके दिखा रहा हूँ ए बी सी ब्लॉक है, और दूसरी साइड पे मैं आपको भी दिखाता हूँ, इस तरफ आपके डी ई एफ ब्लॉक है। सामने जो आप देख रहे हैं कमर्शियल है, जो आपका मैंने पहली वीडियो में भी आपको दिखाया था, और ये ऊपर पानी की टंकी आप लोग देख सकते हैं, ये लगी हुई है। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पे कोई प्लॉट परचेज करना है तो अभी के टाइम पे रेट मान के चलिए आप लगभग सत्तर बहत्तर हजार रुपए गज के आसपास रेट है। और ये आपके A B C D block की तरफ एक सोसाइटी बनी हुई है, ऑर्गेनिक घर, ये आप लोग सामने देख सकते हैं। दोस्तों पार्क वगैरह काफी अच्छे मिल जाते हैं यहाँ पे आपको, सीवर कनेक्शन मिल जाएंगे, लाइट्स वगैरह के सारी सुविधा आपको मिल जाएगी क्योंकि जीडीए अप्रूव्ड है। चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, अब जी ब्लॉक में चलते हैं। ये भी एन एच ट्वेंटी फोर से कनेक्ट है। दोस्तों एन एच ट्वेंटी फोर पे ही आप आगे wave city Aditya world city की तरफ चलते हैं तो बीच में एक गेट आता है। ये दोस्तों बमेटा विलेज की तरफ रास्ता जाता है आगे, तो उसका गेट बना हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पे उसी तरह से आप देख सकते हैं कि आपकी शॉप्स है और आगे आपका Jaipuria sunrise greens का जी ब्लॉक आएगा। फिर उससे आगे आप जाओगे तो लगभग आधा एक किलोमीटर आगे जाके ये रास्ता गांव की तरफ भी आगे चला जाता है। यहीं पे आपका जी ब्लॉक पड़ता है। ये साथ में आप लोग अभी यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से आपके जी ब्लॉक की एंट्री हो जाती है। दोस्तों जी ब्लॉक के अंदर भी वही चीज है, जीडीए अप्रूव्ड है, 9 मीटर 12 मीटर की आपको रोड मिलेगी, साथ में आपको पार्क एरिया मिल जाएगा, मंदिर मिल जाएगा अंदर 180 गज के यहाँ पे भी आपको प्लॉट मिलते हैं। दोस्तों वही प्लॉट साइज है और यहाँ पे रेट थोड़ा दूसरे ब्लॉक के मुकाबले कम है। अगर आप यहाँ पे आते हो, यहाँ पे आप मान के चलिए साठ हजार, बासठ हजार, पैंसठ हजार रुपए गज का आपको रेट मिल जाएगा। यानी यहाँ पे जो प्लॉट स्टार्ट होगा अभी के टाइम पे लगभग एक करोड़ आठ लाख दस लाख से स्टार्ट हो जाएगा। इससे ऊपर भी रेट जाता है। हो सकता है जब आप वीडियो देखें उस टाइम रेट बढ़ गए हो, या हो सकता है वो कम हो गए है, जिसके चांस ना के बराबर है। जब आप वीडियो देखोगे हो सकता है आपने बाद में वीडियो देखी तो रेट बढ़ेंगे ही। दोस्तों यहाँ पे कुछ बिल्डर फ्लोर्स बने हुए हैं, आप लोग सामने देख सकते हैं, तो यहाँ पे भी लोग रह रहे हैं। इस ब्लॉक के अंदर एक तरह से आप ये मान सकते हैं कि सबसे ज्यादा लोग रहते हैं, सबसे ज्यादा अभी के टाइम पे जो बसावट है वो इसी ब्लॉक के अंदर है। ये भी गेटेड है। जयपुरिया के जितने ब्लॉक्स है ज्यादातर सारे के सारे गेटेड बने हुए हैं, तो कोई ऐसा इशू आपको यहाँ पे नहीं आएगा। इस ब्लॉक की भी पानी की टंकी अलग से लगी हुई है, अभी आगे चलूंगा तो मैं आपको दिखा दूंगा। ये कुछ नए मकान है जो आप लोग देख सकते हैं, जिनकी कंस्ट्रक्शन यहाँ पे चल रही है। जितने भी मकान आप देखोगे पिछले एक डेढ़ साल के अंदर ही ज्यादातर यहाँ पे मकान बने हैं, तो जो ज्यादा बसावट हुई है पिछले एक डेढ़ साल के अंदर ही हुई है। बाकी इससे पहले ज्यादातर खाली एरिया आपको देखने को मिलता था। अब यहाँ पे काफी लोग शिफ्ट हो चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं। मोस्टली ये मान के चलिए आप लगभग चालीस पचास परसेंट घर यहाँ पे बन चुके हैं, काफी अभी और बनने बाकी है। तो आगे की तरफ भी एक पार्क एरिया मिल जाएगा आपको, और साथ में पानी की टंकी आपको यहाँ पे भी अलग से मिल जाती है, ये आप सामने देख सकते हैं। मैं जूम करके आपको एक बार दिखा देता हूँ। इसके अलावा दोस्तों इसी रोड पे जब हम आगे घूमते हैं तो यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं पार्क एरिया है जिसको डेवलप किया जा रहा है, ये साथ में पूरा का पूरा पार्क एरिया रहेगा और इसके पास में यहाँ पे मंदिर की कंस्ट्रक्शन ऑलरेडी आपकी स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे मंदिर बनाया जा रहा है, तो इस ब्लॉक के अंदर आपको मंदिर भी मिल जाता है। जो A B C D block है जो मैंने पहले दिखाए थे उसके अंदर भी मंदिर है जो मैं आपको नहीं दिखा पाया। जब हम घूमते हैं तो वो पहला मंदिर है। फिर दोस्तों 200-300 मीटर इसी हाईवे पे आगे चलोगे तो Jaipuria sunrise greens का अगला गेट आ जाएगा। ये एच ब्लॉक है Jaipuria sunrise greens का। यहाँ पे दोस्तों आपको फ्लैट भी मिलेंगे, यहाँ पे आपको प्लॉट भी मिलेंगे, यहाँ पे आपको कमर्शियल शॉप्स भी मिलेगी। नया प्रोजेक्ट अभी लॉन्च होने वाला है नवरात्रों के अंदर कमर्शियल का, तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप प्लॉट खरीदना चाहते हैं, आप फ्लैट खरीदना चाहते हैं या फिर आप कमर्शियल शॉप खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए आप इस ब्लॉक के अंदर आ सकते हो और हमसे संपर्क कर सकते हो। अगर आपको कोई और ज्यादा जानकारी चाहिए तो वीडियो के अंदर आपको नंबर मिल जाएंगे, इन पे कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हो। इसके अंदर भी जैसे ही हम एंटर करते हैं तो 24 मीटर की रोड है और ये इस रोड पे ही जो आप एरिया देख रहे हैं इधर की तरफ नया कमर्शियल लॉन्च होने वाला है। यहाँ पे नवरात्रों में कमर्शियल आएगा, तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है, प्री लॉन्च में आपको शॉप चाहिए तो काफी बढ़िया रेट आएगा। दिए हुए नंबर पे कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हैं और अपने लिए परचेज कर सकते हैं। आगे सोसाइटी बनी हुई है, 5-6 सोसाइटी इस ब्लॉक के अंदर ऑलरेडी बनी हुई है जिनका ओसी आ चुका है, जिसमें लोग शिफ्ट हो चुके हैं। और यहाँ पे ये आपको प्लॉट एरिया मिलता है, 180 गज का प्लॉट है। यहाँ पे लगभग 90,000 के आसपास के अभी के टाइम पे आपको रेट मिल जाते हैं प्लॉट्स के। इसके अलावा यहाँ पे आपको लो राइज फ्लोर भी मिल जाएंगे थ्री बी एच के एक करोड़ पंद्रह लाख की डिमांड पे, तो उसके लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। बाकी हाई राइज फ्लैट्स भी आप यहाँ पे परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को कंप्लीट Jaipuria sunrise greens दिखा चुका हूँ। आप कह सकते हैं Jaipuria sunrise greens का एक टूर था जो मैंने आपको दिया। इसमें A block, B block, C block, D block, F block जो आपके एक लोकेशन में पड़ते हैं वो लोकेशन मैंने आपको दिखाई। फिर उसके बाद जी ब्लॉक की लोकेशन है वो मैंने आपको दिखाई, एच ब्लॉक मैंने आपको दिखाया, इसके अंदर रेट क्या है, इसके अंदर साइजेस क्या है, वो सारी जानकारी मैंने इस वीडियो के अंदर दी। दोस्तों फिर भी अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए या आपका कोई और सवाल है तो वीडियो के अंदर आपको नंबर मिल जाएंगे, आप नंबर पे कॉल करके हमसे जानकारी ले सकते हैं। या दोस्तों आपको कोई घर परचेज करना है या कोई प्लॉट परचेज करना है तो वो भी आप परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप लोगों को ये कहूंगा कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हो तो जो भी हम नई वीडियो डालेंगे उसके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहेंगे और रियल एस्टेट से जुड़ी हुई जो भी नई जानकारी है वो आप लोगों तक पहुंचती रहेगी। काफी सारे लोग ऐसे हैं जो प्लॉट्स लेना चाहते हैं या कमर्शियल लेना चाहते हैं या प्री लॉन्च में प्रॉपर्टी परचेज करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप लोगों को ये बेनिफिट मिलेगा कि जैसे ही हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आपसे कोई भी अच्छी डील मिस नहीं होगी। फिर मिलेंगे दोस्तों आप लोगों से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, जय हिंद, राम राम दोस्तों।